Hi super fans, I am Swapnil and ये है dc की अपकमिंग मूवी blue beetle का ट्रेलर ब्रेकडाउन। एंड साथ ही इस वीडियो में मैं बताऊंगा वो Hidden Details और Easter Eggs जो आपने ट्रेलर देखते वक्त शायद मिस कर दिए होंगे। dc Comics के एक लैटिनो सुपर हीरो की एंट्री हो रही है blue beetle movie से, जहां एक तरफ dcu अपनी एंडिंग की तरफ बढ़ रहा है जिसका पार्ट होगी ये मूवी भी, बट वहीं न्यू dc Universe भी फॉर्म होने वाला है। एंड blue beetle का ट्रेलर देखकर ऐसा लग रहा है कि इस कैरेक्टर को dc Universe में जरूर इंक्लूड करना चाहिए, और ऐसा क्यों होना चाहिए वो आपको पता लगेगा इस ट्रेलर ब्रेकडाउन में। So without wasting any more time, let's begin the trailer breakdown. तो ट्रेलर का फर्स्ट पार्ट हमें इंट्रोड्यूस कराता है मूवी के हीरो Jaime Reyes से। हाँ पता है इसकी स्पेलिंग जे से शुरू होती है, लेकिन एक लैटिनो कैरेक्टर होने की वजह से स्पेनिश लैंग्वेज में इसे स्पेल किया जाता है हाइमे, और ऑडियंस इस कैरेक्टर को गलत स्पेल ना करे इसलिए मूवी के ट्रेलर में क्लियरली ये नाम कई बार रिपीट किया गया है।
You're Jaime.
dc Comics में ये कैरेक्टर blue beetle 1939 में फर्स्ट टाइम अपीयर हुआ था, ऑल्दो वो हाइमे नहीं dan garrett, जिसे 1966 में फिर से रिबूट करके एक और न्यू कैरेक्टर ted kord के रूप में दिखाया गया था। लेकिन इन दोनों के बारे में और डिटेल आगे डिस्कस करूंगा क्योंकि एक और ईस्टर एग इन्हीं से रिलेटेड है ट्रेलर में। बट Jaime Reyes को इंट्रोड्यूस किया गया 2006 की कॉमिक सीरीज, और एक न्यू कैरेक्टर होने के बावजूद इस पे मल्टीपल एनिमेटेड टीवी शोज और मूवीज बन चुकी हैं। और ट्रेलर में दिखाया गया इसका ओरिजिन काफी हद तक मैच करता है कॉमिक्स से भी। कॉमिक्स में Jaime Reyes एक टीनेजर था जो रहता था एल पासो टेक्सास, जहां उसके साथ उसकी मदर, फादर और एक यंगर सिस्टर है, जिसे सिमिलरली दिखाया गया है ट्रेलर में भी। ऑल्दो यहाँ पर एल पासो टेक्सास की जगह एक फिक्शनल सिटी पालमेरा दिखाई गई, जिसे स्पेशली क्रिएट किया गया है इस मूवी के लिए। लेकिन 2022 यानी कि पिछले साल आई हुई comic series Blue Beetle graduation day में इस सिटी को dc Comics में भी इंक्लूड कर लिया गया है। एंड इसकी ओरिजिन स्टोरी ऑलमोस्ट कॉमिक्स के सिमिलर ही है, लेकिन एक छोटे से ट्विस्ट के साथ, जिसे वीडियो में मैं आगे डिस्कस करूंगा। अब ट्रेलर की स्टार्टिंग में हाइमे हमें दिखता है होटल इंडस्ट्री में काम करते हुए, लेकिन उसकी लव इंटरेस्ट जेनी से मिलने के लिए वो जाता है कॉर्ड इंडस्ट्री में। अब जैसे मैंने पहले कहा, ted kord जो कॉमिक्स में सेकंड blue beetle था, कॉर्ड इंडस्ट्रीज उसी की कंपनी है। कॉर्ड इंडस्ट्रीज भी है जहां पर साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स होती हैं। अब कॉमिक्स में ted kord खुद इस कंपनी को लीड कर रहा था, लेकिन मूवी में एक न्यू कैरेक्टर विक्टोरिया कॉर्ड जो ted kord की सिस्टर है वो इसकी इंचार्ज दिखाई गई है। अगेन ये कैरेक्टर भी मूवी के लिए स्पेशली क्रिएट की गई थी, लेकिन फिर इसे पिछले साल वाली कॉमिक सीरीज में ऐड कर दिया गया है। अब ट्रेलर में आगे हाइमे कॉर्ड इंडस्ट्री की लॉबी में वेट कर रहा होता है, जहां उसे दिखती है डरी हुई जेनी, और वो उसके हाथ में पकड़ाती है एक फास्ट फूड कंटेनर और कहती है कि इसे ओपन मत करना। बट हाइमे इसे फिर भी ट्रेलर में आगे ओपन जरूर करता है। अब ट्रेलर में तो नहीं दिखाया गया, लेकिन जेनी का पूरा नाम है जेनी कॉर्ड, यानी कि वो रिलेटेड है टेड एंड विक्टोरिया कॉर्ड से, जिस रीजन से वो एक्सेस कर पाती है इस स्कैरब को। लेकिन इस बर्गर बॉक्स के ऊपर बना है बिग बेली बर्गर का लोगो, जो dc Comics Universe में बिगेस्ट फास्ट फूड चेन है। इसे कॉमिक्स में 1988 में द एडवेंचर्स ऑफ सुपरमैन में फर्स्ट टाइम दिखाया गया था, लेकिन उसके बाद ये अलग-अलग dc शो जैसे कि एरो एंड द फ्लैश में भी दिख चुका है। तो बिग बेली बर्गर एक छोटा सा कॉमिक्स ईस्टर एग था। अब हाइमे इस बॉक्स को लेके आता है अपने घर और मना किए जाने के बावजूद अपने पेरेंट्स और सिस्टर के सामने इसे ओपन करता है, जहां पर हमें दिखता है वो मिस्टीरियस स्कैरब एंड उसकी फैमिली का उसे सुपर पावर्स मिलते हुए दिखाना कॉमिक्स की स्टोरी से मैच करता है। यानी कि कॉमिक्स में जहाँ बाकी सुपर हीरोज अपनी आइडेंटिटी को हिडन रखते थे अपनी फैमिली को सेफ रखने के लिए, उसी के उल्टा blue beetle की फैमिली स्टार्टिंग से ही अवेयर होती है उसकी सुपर पावर्स से। और यही सेम चीज यहाँ पर दिखाई गई है। अब ये इनएक्टिव पड़ा हुआ स्कैरब यानी कि बीटल हाइमे के हाथ में आते ही ग्लो होने लगता है और देखते ही देखते वो इन्फ्यूज हो जाता है उसकी बॉडी के साथ और सिम्बायोट की तरह उसकी बॉडी को टोटली कवर कर देता है। अब जहाँ कॉमिक्स में first blue beetle Dan Garrett को पावर्स मिली थी इसी तरह के एक एंशिएंट स्कैरब से, वहीं हाइमे का स्कैरब बिलोंग करता है एक एलियन स्पीशीज से जो हो सकती है एक इंटरगैलेक्टिक कॉन्करर रेस जिसे कॉमिक्स में कहा गया है द रीच. ट्रेलर की स्टार्टिंग में हाइमे ने एक लाइन कही थी, everything right now feels out of reach.
Everything right now feels so out of reach.
And although ये एक रेगुलर लाइन थी, लेकिन इसी में से ये वर्ड रीच हिंट दे रहा है blue beetle के कॉमिक्स के एक विलन द रीच की तरफ। कॉमिक्स में द रीच गैलेक्टिक कॉन्करर्स थे जो अपनी हाईली एडवांस टेक्नोलॉजी से प्लैनेट्स को इन्वेड करते थे और फिर उन्हें टेक ओवर कर लेते थे। इन्होंने ही क्रिएट किए थे ऐसे स्कैरब्स जिन्हें मल्टीपल प्लैनेट्स पे भेज दिया गया, जिनका काम था उन प्लैनेट के लोकल होस्ट को ढूंढना और उन्हें प्रिपेयर करना रीच के इन्वेजन के लिए। अब ट्रेलर के कुछ सीन देखकर लग तो रहा है कि यहाँ पर द रीच का हाथ हो सकता है, बट अगर उन्हें इस मूवी में नहीं दिखाया जाता तो फिर भी वो blue beetle के सीक्वल में विलन्स के रूप में जरूर देख सकते हैं। बट अगर वो कभी बनता है तो। अब स्कैरब की वजह से इनिशियली तो हाइमे पेन में दिखता है, लेकिन फिर वो उसकी पावर्स अडेप्ट कर लेता है और उसकी बॉडी पे टोटली कवर्ड दिखाया गया है blue beetle की कॉस्ट्यूम का फर्स्ट लुक, जो बिल्कुल मैच करता है उसकी कॉमिक्स की कॉस्ट्यूम से। एंड कॉमिक्स की तरह यहाँ पर भी एक बिल्ट इन एआई है जो उसे गाइड करती है उसकी पावर्स यूज करने के लिए। अब ऑल्दो फर्स्ट लुक में ऐसा लगता है कि ये टेक्नोलॉजी मैच करती है आयरन मैन के सूट्स और उसकी एआई से, और कॉमिक्स में इसे एक टाइम तक टेक्नोलॉजिकली एडवांस स्पीशीज के थ्रू ही दिखाया गया था। एंड ये स्कैरब एक रियल क्रिएचर है जो वेनम की तरह अब हाइमे की बॉडी के साथ जुड़ चुका है। एंड इसी की वजह से उसे मिलती है बहुत सारी सुपर पावर, जिसमें फ्लाइट तो दिख ही चुकी है, लेकिन साथ ही सुपर ह्यूमन स्पीड, स्ट्रेंथ और सुपर हीलिंग पावर्स भी आती है। लेकिन blue beetle की बेस्ट पावर है इसके सूट की वेपन्स क्रिएट कर पाने वाली टेक्नोलॉजी, जैसे कि प्लाज्मा कैनन, शील्ड और ब्लेड्स। बेसिकली यहाँ पर यूज किया गया है मैकेनोकाइनेसिस, यानी कि टेक्नोलॉजी को कंट्रोल कर पाने वाली पावर्स। अब जेनी हाइमे की फैमिली से मिलती है और उसे बताती है इस स्कैरब के बारे में, जहां वो कहती है कि ये एक वर्ल्ड डिस्ट्रॉइंग वेपन है जो अपने होस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी कर सकता है। एंड सिम्बायोट वेनम की तरह ये अपने होस्ट की बात कभी सुनता है और कभी नहीं, जहां हमें दिखता है हाइमे को प्रोटेक्ट करने के लिए स्कैरब एक बस को दो टुकड़ों में बांट देता है, जिस चीज से वो खुद शॉक्ड होता है।
I, I, I think I cut a bus in half.
अब यहाँ एंट्री होती है विलन विक्टोरिया कॉर्ड। कॉमिक्स में विक्टोरिया टेड की बड़ी सिस्टर है जो उसकी कॉर्ड इंडस्ट्री को तब रन करती है जब ted kord blue beetle के रूप में दुनिया को बचा रहा होता है। बट ट्रेलर से इतना क्लियर है कि वो हाइमी से ये स्कैरब और उसकी पावर्स वापस पाना चाहती है, जिसके लिए वो उसके घर भेजती है अपने कुछ एजेंट्स को, मोस्ट प्रॉब्ली वो इस एलियन स्कैरब का यूज कर रही थी किसी तरह के टेक्नोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट के लिए, जहां से जेनी ने इसे चुरा लिया। एंड क्योंकि कॉर्ड इंडस्ट्रीज का इस मूवी में बहुत बड़ा रोल है तो कहीं ना कहीं हमें टेड कॉर्ड का रेफरेंस जरूर मिल सकता है, बट वो लाइव एक्शन में अपीयर होगा या नहीं वो नहीं कह सकते। लेकिन विक्टोरिया के अलावा मूवी का सेकंड विलन है कॉमिक्स में दिख चुका कॉनरेड कैरापैक्स। ये मर्सनरी 1980s में कॉमिक्स में टेड कॉर्ड के अगेंस्ट फर्स्ट टाइम दिखा था। ऑल्दो ट्रेलर में हमें कॉनरेड का सिर्फ एक लुक ही देखने मिलता है, लेकिन कॉमिक्स में इसके माइंड को इन्फ्यूज कर दिया गया था एक रोबोटिक बॉडी के साथ। एंड ट्रेलर से ऐसे लग रहा है कि ये विक्टोरिया कॉर्ड के साथ मिला हुआ है, तो इसी तरह के कुछ साईफाई अपग्रेड्स इसे यहाँ भी दिए जा सकते हैं। अब मल्टीपल एक्शन सीन्स के बीच ही एक ब्लू कलर की बग शेप्ड शिप दिखती है जिसे चला रहे हैं हाइमे के पेरेंट। अब ये एक और ईस्टर एग है blue beetle कॉमिक्स से। ये कॉमिक्स में दिख चुकी टेड कॉर्ड की blue beetle बग शिप है जिसे क्रिएट किया था टेड कॉर्ड ने अपनी टेक्नोलॉजी से, यानी कि ये एलियन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नहीं है। अब लोगो रिवील से ठीक पहले हाइमे हमें दिखता है अपने blue beetle के सूट में, जहां एआई उससे कहती है कि वो जो भी वेपन इमेजिन कर सकता है वो उसके लिए क्रिएट कर सकती है। और हाइमे इमेजिन करता है एक सॉर्ड। इस सॉर्ड का डिजाइन मैच करता है 1997 की फाइनल फैंटेसी 7 गेम में दिख चुकी बस्टर सॉर्ड से, तो शायद हाइमे इस गेम का फैन है और इसी रीजन से वो इस वेपन को इमेजिन करता है। जिसके बाद रिवील होता है blue beetle का ब्यूटीफुली क्रिएटेड लोगो। अब लास्ट के सीन में ये सभी लोग हैं मोस्ट प्रॉब्ली किसी सेफ हाउस में, जहां पर हाइमे मेंशन करता है बैटमैन को। एंड इसी सीन में उसके ठीक पीछे दिखते हैं दो सुपर हीरो सूट्स। यहाँ पर जो लेफ्ट वाला सूट है वो original Blue Beetle Dan Garrett का है और वहीं राइट में जो सेकंड सूट है वो है कॉमिक्स के most popular Blue Beetle Ted Kord का। हाइमे यहाँ पर मेंशन करता है कि ये गैजेट्स बिल्कुल बैटमैन के गैजेट्स के सिमिलर है एंड क्योंकि टेड कॉर्ड के पास कैरब की पावर्स नहीं थी तो उसने अपनी टेक्नोलॉजी खुद डेवलप की थी, जो इसी तरफ हिंट दे रहा है कि ये सेफ हाउस टेड कॉर्ड का ही हो सकता है। बैटमैन का नाम सुनकर हाइमे का अंकल उससे कहता है कि बैटमैन सब फैशिस्ट, यानी कि जो डिक्टेटरशिप को प्रमोट करते हैं, जिनके काम करने के तरीके फोर्सफुल और वायलेंटली होते हैं, और क्योंकि बैटमैन का जस्टिस पाने का तरीका वैसा ही है तो इसी वजह से वो उसे फैशिस्ट कहता है। तो यहाँ से ये तो कंफर्म होता है कि blue beetle बैटमैन वाले यूनिवर्स में ही एग्जिस्ट करता है, लेकिन कौन से नए बन रहे dcu में बैटमैन की टोटली न्यू स्टोरी लाइन चलेगी the brave and the bold के थ्रू। वहीं पैरेलली एल्स वर्ल्ड भी चलेगा जहां रॉबर्ट पैटिंसन का बैटमैन की सीरीज चलेगी। तो अगर blue beetle को dcu के साथ कैनन किया जाता है तो यहाँ पर new the brave and the bold वाले बैटमैन की बात हो रही है, जिसकी कास्टिंग अभी तक हुई नहीं है। ऑल्दो इस बारे में और डिटेल्स मैं इस वीक के सुपर स्पॉयलर्स एपिसोड में डिस्कस करूंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। blue beetle के रूप में dc के इस न्यू सुपर हीरो की एंट्री और मेरे इस ट्रेलर ब्रेकडाउन के बारे में आपके क्या थॉट्स हैं मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।